नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपके पास voter card है और उस voter Card Me किसी प्रकार का सुधार करना चाहते हैं, जैसे नाम, जन्मतिथि, पता, फोटो और भी सुधार करना चाहते हैं, तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है, क्योंकि इस वीडियो में बतलाने वाला हूं घर बैठे अपने मोबाइल से मात्र पाँच मिनट में चेंज कर सकते हैं और चेंज होने के बाद voter card आपके एड्रेस पर मिल जाएगा और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना होगा इस प्रकार से, और ब्राउजर में आपको टाइप करना है वोटर पोर्टल। उसके बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है voter portal election commission of India, इस लिंक पे आपको क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, इस प्रकार का एक पोर्टल ओपन हो जाता है और इस पोर्टल पर सबसे पहले अपना अकाउंट क्रिएट करना यानी अपना अकाउंट को बनाना है। तो अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया क्रिएट अकाउंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना अकाउंट को बना लेना है। अकाउंट बनाने के बाद आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद इस बॉक्स में अपना पासवर्ड को टाइप कर लेना है। उसके बाद एक कैप्चा कोड जो दिख रहा है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए लॉगिन के बटन पे क्लिक करते हैं इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आईडी पासवर्ड से लॉगिन होने के बाद जो कि इस प्रकार का आपको इंटरफेस आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, बहुत सारे सर्विस भी यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमको क्या करना होगा, तो यहाँ पे हमें voter ID card Me Name, एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, ये सारे चीज को हमको सुधार करना है। तो सुधार करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए करेक्शन इन वोटर आईडी, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, अगला पेज जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, Disclaimer में यहाँ पे बताया गया है कि योर सेल्फ के लिए है, यानी अगर अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं तो अपना ही यहाँ पे voter ID card Me Sudhar कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया गया है लेट्स स्टार्ट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास वोटर आईडी नंबर है तो आपको यस वाले को सिलेक्ट कर लेना है, अगर नहीं है तो नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो मेरे पास है तो यस वाले को सिलेक्ट करते हैं इस प्रकार से। सिलेक्ट करने के बाद जो कि इस बॉक्स में अपना वोटर आईडी नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा प्रोसीड, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आपका voter ID card का पूरा डिटेल जो कि इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो सबसे नीचे ऑप्शन दिया गया सेव एंड कंटिन्यू, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के बटन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में टाइप कर लेना है। तो चलिए हम ओटीपी को टाइप कर लेते हैं। उसके बाद वेरीफाई के बटन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने के बाद इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ से जो कि voter ID card में आप क्या चेंज करना चाहते हैं यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप नाम को चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले बॉक्स को आपको सिलेक्ट करना है। अगर आप रिलेटिव नेम को चेंज करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पर रिलेशन नेम को अगर चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप voter ID card में जेंडर को यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। अगर एड्रेस पता को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप voter ID card में फोटो को चेंज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर वोटर आईडी न्यू फॉर्मेट में अगर आपको चाहिए तो इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से चलिए हम सिलेक्ट कर लेते हैं नाम को इस प्रकार से नाम, और यहाँ से सिलेक्ट करते हैं फोटो। और उसके बाद यहाँ पे सबसे नीचे में ऑप्शन दिया गया सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार के पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में जो आपको नाम रखना है voter ID card में, उस नाम को इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं। टाइप करने के बाद देखिए दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में फिलअप हो जाता है। उसके बाद आपको इस प्रकार से नीचे आना है और नीचे आने के बाद जो है कि आपको कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा नाम प्रूफ में। तो नेम प्रूफ में आप डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद अपना गैलरी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से जो भी आप डॉक्यूमेंट में रखे हुए हैं नेम प्रूफ में, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों इसका साइज होना चाहिए जेपीजी में होना चाहिए और दो एमबी से कम होना चाहिए। उसके बाद आपको इस प्रकार से नीचे आना है और यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो कि जो आपको फोटो रखना है आपको voter ID card में, तो यहाँ से आपको क्या करना होगा, अपलोड फोटोग्राफी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ से फोटो को अपलोड कर देना है। तो चलिए हम फोटो को यहाँ से अपलोड करते हैं। तो इस प्रकार से आपको क्या करना होगा, क्रॉप कर लेना होगा, जितना फोटो आपको रखना है इसके अनुसार आपको यहाँ पे कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना होगा, क्रॉप के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद अपलोड का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से और यहाँ पे देखिए अपलोड हो जाता है आपका फोटो इस प्रकार से। और उसके बाद सबसे नीचे में ऑप्शन दिया गया सेव एंड कंटिन्यू, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से।
और उसके बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे सबसे पहले जो है कि जिस एड्रेस पर मंगवाना चाहते हैं voter ID card उसका नाम यहाँ पे टाइप कर लेना है, प्लेस। उसके बाद इस बॉक्स में अपना नाम को टाइप कर लेना होगा। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। उसके बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार का एक फॉर्म यहाँ पे ओपन हो जाता है और जो आप voter ID card में चेंज कर रहे हैं इस प्रकार से पूरा डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा। अगर इसमें कुछ दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे एडिट फॉर्म के ऑप्शन पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। उसके बाद अगर सब सही है तो आपको क्या करना होगा, इस प्रकार से नीचे आना और नीचे के आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। उसके बाद जो भी आपका डाटा है वो सबमिट हो जाता है और उसके बाद जो है कि आपको यहाँ पे टाइम लग जाता है, 15 से 20 दिन का टाइम लगता है। 15-20 दिन में जो है कि यहाँ पे आपका अप्रूवल हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कि आपके voter ID card में सुधार कर दिया जाता है और उसके बाद जो है कि आपके एड्रेस पर नया voter ID card जो है कि आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप इस प्रकार से voter ID card में सुधार करते हैं तो बहुत आसान तरीका से आपके voter ID card में सुधार कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।